बच्चों, मैं Manilata Pachanot, Assistant Professor, Government Girls College Bundi, आज आपको कुमारसंभवम् महाकाव्य के पंचम सर्ग के 26वें श्लोक का अध्ययन कराऊंगी। इस श्लोक में पार्वती की जो तपस्या है वो हेमंत ऋतु में भी लगातार जारी थी। हेमंत ऋतु में किस प्रकार से वो तपस्या करती थी, इसी का महाकवि कालिदास ने वर्णन किया है। निनाय सा अत्यंत हिम उत्कर अनिलः सहस्य रात्रि उद्वास तत्परा परस्पर परस्पराक्रंदिनी चक्रवाकयोः पुरा वियुक्ते मिथुने कृपावती। निनाय अर्थात बिताई, सात्यंत हिमोत्करानिला अनेक हिमकणों से व्याप्त हवाओं वाली, सहस्य रात्रि पौष की रात्रि, उद्वास तत्परा जलवास का व्रत, परस्परा क्रंदिनी चक्रवाक्यो एक दूसरे को पुकारते हुए, चक्रवाक्यो चकवा और चकवी, पुरोवियुक्ते सामने बिछड़े, मिथुने कृपावती और जोड़े पर कृपावती सहानुभूति दिखाते हुए। वैसे देखिए, सा अत्यंत हिमोत करानिलहा, उसने अर्थात पार्वती ने अनेक हिमकणों से व्याप्त हवाओं वाली, अत्यंत हिमोत करानिलहा अत्येक अनेक हिमकणों से व्याप्त हवाओं वाली, सहस्य रात्रि पौष की रात्रें, उद्वास तत्परा जलवास का व्रत लिए हुए, परस्परा क्रंदिनी एक दूसरे को पुकारते हुए, पुरह सामने वियुक्ते अर्थात बिछड़े, सामने बिछड़े हुए, चक्रवाक्यो चकवा और चकवी के मिथुने अर्थात जोड़े पर, कृपावती सहानुभूति से सहानुभूति दिखाते हुए रात्रियों को बिताया। श्लोक से देखिए, निनाय सात्य हिमोत करानिला, वह पार्वती अत्यधिक बर्फ की हवा, बर्फ की वर्षा करने वाली, सहस्य रात्रि उद्वास तत्परा वायु से युक्त शीतल पौष मास की रात्रियों में जल में खड़ी होकर परस्पर आक्रंदिनी चक्रवाक्यो पुरोवियुक्ति मिथुने कृपावती। एक पौष की रात्रियों को जल में खड़ी होकर के एक दूसरे से मिलने के लिए चिल्लाते हुए अपने सामने ही एक दूसरे से बिछड़े हुए चकवा तथा चकवी के जोड़े पर दया दिखलाती हुई व्यतीत करती थी।
तो पार्वती हेमंत ऋतु की हिम सदृश शीतल वायु से युक्त रात्रियों को भी शीतल जल में खड़े होकर के बिताती थी। ऐसा करने से उसका तप निरंतर वृद्धि को प्राप्त हो रहा था। तप के बढ़ने के कारण उसके हृदय में करुणा के भाव जागृत हो गए थे। अतएव वह जब रात्रि में परस्पर एक दूसरे से मिलने के निमित्त चिल्लाते हुए वियोगी चकवा चकवी के जोड़े के आक्रंदन को सुनती थी तो वह उसके प्रति अत्यधिक दया के भाव को प्रकट किया करती थी। चक्रवाक्यों अर्थात चकवा और चकवी के इस पक्षी की सबसे बड़ी विशेषता क्या होती है कि यह जोड़ा संपूर्ण दिन साथ साथ रहता है तथा रात्रि में दोनों ही एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं। निनाय अर्थात व्यतीत करती थी। भाव यह है कि रात्रि के समय चकवा चकवी के जोड़े की वियोग अवस्था तथा परस्पर एक दूसरे से मिलन की इच्छा के कारण चिल्लाते हुए देखकर उसका अर्थात पार्वती का जो हृदय है वो दया से आर्द्र हो जाता था और उसकी पूर्ण सहानुभूति उस जोड़े के प्रति थी। संस्कृत व्याख्या देखिए। सा गौरी अत्यंत हिमोत करानिला अत्यधिक तुहिन क्षेपवाता अर्थात बर्फीली हवाओं की सहस्य रात्रि पौष रात्रि पौष मास निशा उद्वास तत्परा जल निवासा सक्ता जलवात व्रत संलग्ना परस्परा क्रंदिनी अन्योन्य क्रोशिनी पुरः अग्रे वियुक्ते वियोग युक्ते चक्रवाकयो पक्षी विशेषयो मिथुने युगले कृपावती दयावती निनाय व्यतीताय।